जन्माष्टमी की पूजा में जरूर शामिल करें ये चीजें, इनके बिना पूजा मानी जाती है अधूरी। धर्म ग्रंथों के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है। इस वर्ष ये पर्व 26 अगस्त 2024 सोमवार को मनाया जाएगा। धर्म ग्रंथों और ज्योतिष के अनुसार जन्माष्टमी पर यदि भगवान कृष्ण को कुछ खास चीजें अर्पित कर दी जाए तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। साथ ही इन उपायों से आपका दुर्भाग्य भी दूर हो जाता है। आइए जानते हैं कि जन्माष्टमी पर श्री कृष्ण को कौन सी दस चीजें अर्पित करनी चाहिए। एक, रक्षा सूत्र। भगवान कृष्ण की पूजा में रक्षा सूत्र जरूर चढ़ाना चाहिए। रक्षा सूत्र चढ़ाने से भगवान और भक्त के बीच एक आत्मीय रिश्ता बनता है। जन्माष्टमी पर श्री कृष्ण को रक्षा सूत्र चढ़ाने से आपकी हर परेशानी दूर हो सकती है। दो, धनिए की पंजीरी। हमारे देश में कई तरह की पंजीरी बनाई जाती है, लेकिन भगवान कृष्ण को धनिए की पंजीरी का भोग लगाया जाता है। इसमें सूखे धनिए को पीसकर उसमें शक्कर या बूरा मिलाया जाता है। साथ ही इसमें सूखे मेवे जैसे काजू, बादाम आदि भी डाले जाते हैं। ये भोग कृष्ण को अति प्रिय होता है। इस प्रसाद को मनुभोग भी कहते हैं। तीन, दक्षिणावर्ती शंख। बता दें कि शंख को देवी लक्ष्मी का सहोदर कहा गया है, जिसका अर्थ भाई होता है। वहीं भगवान श्री कृष्ण की पूजा में भी शंख का उपयोग किया जाता है। साथ ही ये शंख अगर दक्षिणावर्ती हो तो बहुत ही शुभ रहता है। जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण को दक्षिणावर्ती शंख अर्पित करें और उन्हीं के साथ रखकर रोज उसकी पूजा करें। चार, बांसुरी। बिना बांसुरी के भगवान कृष्ण के स्वरूप की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर भगवान कृष्ण को बांसुरी जरूर भेंट करें। बांसुरी को हमेशा उनकी मूर्ति या तस्वीर के निकट ही रहने दें। वास्तुशास्त्र के अनुसार बांसुरी से निकलने वाली पॉजिटिव एनर्जी घर के दोष को दूर कर देती है। पाँच, पीले फल। जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण को पीले फल जैसे केला, आम आदि का भोग लगाने से भी भक्त की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। पीला रंग गुरु ग्रह का बताया जाता है। वहीं अगर गुरु से संबंधित शुभ फल पाना हो तो भगवान श्री कृष्ण को पीले फल का भोग लगाने से भी आपकी सारी इच्छा पूरी हो सकती है।
छह। मोरपंख। भगवान श्री कृष्ण को मोर मुकुटधारी भी कहते हैं, यानी मोर मुकुट धारण करने वाला। जन्माष्टमी पर भगवान कृष्ण को मोरपंख भी अर्पित करना चाहिए। इसके बाद इस मोरपंख को अपनी तिजोरी में रख लेना चाहिए। इससे धन लाभ के योग बनते हैं, साथ ही आर्थिक परेशानी भी दूर हो जाती है। सात। पंचामृत। भगवान कृष्ण की पूजा में पंचामृत विशेष रूप से चढ़ाया जाता है। इसे गाय के दूध, दही, घी, शहद व शक्कर मिलाकर तैयार किया जाता है। आयुर्वेद में भी पंचामृत को फायदेमंद बताया गया है। इसका सेवन करने से कई तरह की बीमारियां दूर हो जाती है। पंचामृत भगवान को विशेष रूप से चढ़ाना चाहिए और जन्माष्टमी के दिन लड्डू गोपाल को पंचामृत से स्नान जरूर करवाना चाहिए। आठ। तुलसी। धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान कृष्ण को तुलसी काफी प्रिय है। जन्माष्टमी पर जिस भी चीज का भोग लगाएं उसमें तुलसी के पत्ते जरूर रखें। किसी कारणवश भोग न भी लग पाए तो सिर्फ तुलसी के पत्ते चढ़ाने से भी कृष्ण की कृपा बनी रहती है। नौ। माखन मिश्री। भगवान कृष्ण को कई तरह का भोग लगाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से माखन मिश्री जरूर अर्पित की जाती है। धर्म ग्रंथों में भी ये बताया गया है कि भगवान को ताज़ा माखन मिश्री काफ़ी प्रिय है। जन्माष्टमी पूजन में भी आप भगवान को माखन मिश्री का भोग जरूर लगाएं। दस। पीले वस्त्र। भगवान कृष्ण का एक नाम पीताम्बरधारी भी है। इसका अर्थ पीले वस्त्र पहनने वाला होता है। जन्माष्टमी के खास मौके पर कृष्ण को पीले वस्त्र जरूर अर्पित करें और फिर बाद में इसे किसी योग्य ब्राह्मण को दे दें। ऐसा करने से हर काम में सफलता मिलती है।
यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।